नमस्कार मैं धर्मेंद्री शर्मा आज आपको सब्जेक्ट कोड MR303 के चेप्टर नमबर वन एर कंडिशिंग लोड केलकुलेशन के पार्ट तीन के बारे में बताऊंगा जिसके अंदर हम बिल्डिंग सर्वे की बात कर रहे थे तो पहले दो लेक्चर्स के अंदर पहले दो पार्ट के अंदर हमना देखा था कि बिल्डिंग सर्वे के अंदर हम लोगों को किन किन चीज़ों को ध्यान रखना चीए और एक ड्रॉइंग के अंदर या जब हम साइट पिजिट कर रहे हों तो वहाँ पर हमारे को क्या क्या च इस्टॉल करने जा रहे हैं चाहिए से वह विंडू एसी हो या फिर सेंट्रल प्रांट हो या इन एर कंडिशनर एर कंडिशनिंग सिस्टम्स के साथ चलने वाली सर्विसेज हो जैसे कि पाइप है कॉपर टुबिंग है ड्रेन पाइपिंग है डक्स है इन सब के लिए हमार को लोकेशन का चाहिन करना बहुत इंपोर्टन्ट है कि जो एक्विप्मेंट है वो एक्विप्मेंट हम कहां पर इंस्टॉल करेंगे और जो भी सर्विसेज हमारी चलेंगी वाटर डिस्टिबिशन की भी और एर डिस्टिबिशन की भी उन सर्विसेज के चलने के लिए हमार टेले करणिशनिंग प्रांट लगना चाहिए मगर यदि हमने लोकेशन का सेलेक्शन नहीं करा है तो बाद में जाके हमार को पता पड़ेगा कि हमार को एक्विपेंट को लगाने के लिए प्रापर लोकेशन एलोकेट नहीं हुई है तो इसलिए इस बात को ध्यान में रखना बहुत ही जरूरी है तो इसके अंदर जिन जिन पॉइंट्स को हमार को ध्यान में रखना है उन पॉइंट्स को हम आज समझेंगे सबसे पहला tienical space यानि कि हमार को जो जगए है वो जग हमार को किस तरह की से मिल रही है तो इसके अंदर मार को देखना है कि सीडिया किस तरह किस तरह किसे located यह Lebator Shafd किस तरह किस फोकि और है यह भी चलेगी एक हुए और बाइभ का करनसर वाटर पाइक को चला सकें सेंट्र ब्रांड के अंदर जो भी हम एर हैंधलिंग यूनिट्स लगाने जा रहे हैं उन एर हैंधल यूनिट के लिए प्रॉपर इसपर बील्डिंग का अंदर एंलोकेट की भी होनी चाहिए हर फ्लोर को उपर हर एंदर रहे होन पर हमारको एक यह चील हुआ पर मिलना चाहिए जिसके हंदर हम अपनी मशीन को रख सके हैं Griff here connection को प्रॉपर जगे होनी चाहिए साथी साथ cooling टावर पंप और दूसरी जो सर्वेसेश हैं उनको रखने लिए भी प्रॉपर लोकिछर होनी चाहिए अब जैसे आपको मालूम है cooling tower जो है वो open space में रखा जाता है तो आपको building के ground floor को उपर खुले में जगे चाहिए या फिर building के terrace को उपर आपको जगे चाहिए जहांकि आप cooling tower को install कर सके cooling tower जब चलता है तो इसकंदर water के गिड़ने की और pump के चलने की काफी आवाज वाँ पो होती है तो cooling tower की location ऐसी होने चाहिए कि उससे जो noise create हो रही है उस noise की वज़े से आसपास का कोई भी area disturb ना हो तो इसके इसाब सा हमार को cooling tower की location select करनी होती है second जो point हमार को देखना है वो है possible obstructions यानि कि जो भी services हम लगाने जा रहे हैं उन services के रास्ते में क्या क्या बाधाएं आ सकती है अब section का मतलब बाधाएं क्या क्या संबावित बाधाएं हैं जो कि हमारे services के root के अंदर आ सकती है अब services हमारे electrical pipelines से लेंगी copper pipelines से लेंगी water pipelines से लेंगी तो इनके रस्ते के अंदर duct से लेंगी इनके रस्ते के अंदर कोई beam आ रही है, कोई column आ रहे हैं, कोई दूसरी services आ रही है जैसे माल लीजी कहीं पर कोई fire की pipeline आ रही है या plumbing की pipeline आ रही है तो ये वो सारे possible abstraction है, possible बाधाय है जो कि हमार को building survey के वक्त ही देखनी है कि कौन-कौन सी बाधाय हमारे system को run करने कंदर आ सकती है और उसका route हमार को जो है, वो पहले से ही decide करना है तीसरी चीज, location of firewalls and partitions हमार को देखना है, कि building में कहां-कहां पर firewall है, कहां-कहां पर partitions है किन-किन जगां को उपर हमारे fire dampers लगेंगे क्योंकि कई jones ऐसे होते हैं, जहांसे हम ये चाहते हैं कि यहां से fire दूसरे area के अंदर आगे spread ना हो तो ऐसे जो भी jones हैं, उन jones में जब हम services को वहां से run करवा रहे हैं तो वहां पर fire dampers का लगना जरूरी है जिससे कि उस jones से आगे के zone के अंदर fire कभी भी spread ना हो तो firewalls हमार को देखनी है, partitions देखनी है और कहां-कहां पर fire dampers हमार को लगाने है वो locations हमार को building survey के अंदर decide करनी है चौथा point, location of outdoor air intake जैसा कि हमने discuss करा था कि air conditioned space में air की quality को improve करने के लिए या air की quality को maintain करने के लिए हमार को कुछ outside air या fresh air वहां पर अंदर देनी होती है अब ये fresh air जब आप अंदर ले रहे हैं तो इस fresh air को लेने का route आपके पास मोना चीए कि building की कौन सी side से आप fresh air को अंदर लेंगे अब वो location ऐसी होनी चीए कि वहां पर बाहर किसी तरह की को smell ना हो ऐसा ना हो कि आप किसी गली के अंदर ये fresh air का intake खोल दें और उस गली के अंदर कोई smell का source हो या किसी दूसरे building का toilet का वहां पे exhaust निकल रहा हो और उसी direction के अंदर आप अपनी building अंदर fresh air का intake लेना है wind direction को विमार को ध्यान मा रखना है कि जिस location पे आपकी building है वहां पे wind direction क्या है उस wind direction के accordingly ही हमार को fresh air का intake वहां पे लेना है बाहर कोई short circuiting तो नहीं हो रही है ऐसा तो नहीं है कि आपकी खुद की building का ही कोई toilet का या kitchen का जो exhaust है वो वहां पे निकल रहा हो और उसके पास ही आपने fresh air का intake ले लिया हो तो यदि आप ऐसा करेंगे तो उसके इसकंदर जो exhaust आप पाहर निकाल रहे है वो ही exhaust वापस से घुम के आपके building के अंदर आ जाएगा तो इन चीज़ों को हमार को avoid करना है fresh air की location को बहुत ध्यान से हमार को select करना है next point इसकंदर हमार को जो देखना है वो है power services का power services का मतलब उसकी locations कहां पे है कहां पे हमार को power की supply मिल रही है किस capacity की मिल रही है कितना current हम वाँ पे ले सकते हैं क्या voltage हमार को मिल रहा है क्या single phase है three phase है और यदि हमार को extra कोई power की जुरुत है जैसे माल लीजिए तो residential building है जहां पे 10 kilowatt का load है और अब आपके जो air conditioning है उस air conditioning के लिए आपको additional load की वहां पे जुरुत है तो ये additional load जो है ये हम building में किस तरीके से introduce कर सकते हैं अब कई ज़रे पैसा भी होता है कोई घर है उसमें single phase की supply लीवी है और वहां पाप मशीन जो decide कर रहे हैं वो three phase की मशीन है तो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि या तो वहां पर आपको power three phase लेनी पड़ेगी या फिर आपको machine जो से select करनी पड़ेगी जो की single phase की machine हो तो available जो भी power के sources हैं उनको आपको देखना है और future में क्या expansion वहां पर power services का possible है यह चीज भी आपको building survey के अंदर देखनी होगी अगला जो point हमारे को discuss करना है वो है water services water services का मतलब कि जो जलकी उपलबता है उसकी location क्या है आपकी जो line हा रही है municipal line उसकी size क्या है अगर आपके storage water tank है तो storage water tank की capacity क्या है किस pressure पर आपको पानी available हो रहा है और किस temperature के उपर available हो रहा है तो जहां भी water pool system आप लगाने जा रहे हैं वहाँ पर ये water के बारे में जानकरी होना आपको जरूरी है जिससे कि आप वहाँ पर water pool condenser का इस्तेमाल कर सकें steam services यदि को industrial application है तो वहाँ पर steam किस location पर available है किस capacity में available है किस temperature और pressure पर available है क्योंकि कई बार हम जो steam की waste heat है उस steam की waste heat को vapor absorption system के अंदर काम में ले सकते हैं तो ऐसी कोई भी application है जहांकि vapor absorption system से waste heat काम में ले सकते हैं तो possibility हमार को explore करनी पड़ेगी कि steam के availability वहाँ पर क्या है refrigeration, brine और chill water यदि कोई application ऐसी है जहां पर पहले से ही refrigeration या brine या chill water available है customer के तरफ से तो हमार को देखना पड़ेगा system क्या लगावा है capacity क्या है किस temperature को पर available है क्या flow rate मिल रहा है और क्या pressure मिल रहा है जैसे example के तरफ पर आप माँ को बताऊं कि कोई commercial mall है अब commercial mall के अंदर जो owner है जो developer है वो developer हर building के अंदर हर zone के अंदर हर shop को उपर एक line लाके छोड़ता है जिस line के अंदर chill water का flow होता है अब आपने उस building को यदि rent पे लिया है तो उसकी जो indoor machine है वो indoor machine आपको वहाँ पे लगानी पड़ेगी तो आपको यह देखना पड़ेगा वहाँ पे कि वहाँ जो chill water आ रहा है वो chill water किस flow rate से आ रहा है किस temperature पे आ रहा है उसे के इसाब से आप अपने indoor machine का selection वहाँ पे कर पाएंगे तो जहाँ पे भी कस्टमर की तरफ से रेफिजरेशन यह चिल water यह ब्राइन अवेलेबल करवाए जा रहा है तो वहाँ पे आपको बहुत ध्यान से यह देखना पड़ेगा कि अवेलेबल कैपस्टी वहाँ पे क्या है नेक्स परिंट जो हमारको डिस्कस करना है कंसिडर करना है वह है आर्किटेक्ट्रिल करेक्ट्रिस्टिक ऑफ इस्पेस जब भी कहीं पे हम ड़क्टेबल एर कंडिशनर लगाते हैं तो ड़क्स के द्वारा हम अलग अलग जगे के उपर यह वहाँ पे सप्लाई करते हैं तो यह सप्लाई के जो आउट्लेट्स हैं उन आउट्लेट्स का जो सेलेक्शन है वह सेलेक्शन हमारको बिल्डिंग के इंटियर को ध्यार में रखके वहाँ पे करना पड़ता है तो interior के जो भी architectural drawings हैं, उन architectural drawings के इसाब से हमारे को outlets के वहाँ पर selection करना पड़ेगा, जिससे कि वो interior के अंदर properly match कर सके. Next, existing year conveying equipment and ducts, यदि कहीं पर already कोई ducts वगरे लगी वी हैं, तो उन ducts को हम किस तरीके से reuse कर सकते हैं, जिससे कि आपका पूराना जो material वहाँ पर लगावा है, वो वापस कामा सके, और जो wastage है, वो wastage कम सकम हो सके, recycling जो है, वो recycling material की हो सके. Next point है, drain. यह बहुत important है, कि जहाँ पर भी हम air conditioner लगाने जा रहे हैं, वहाँ पर cooling coil को उपर moisture का condensation होता है. अब यह जो moisture condens हो रहा है, इस moisture को हमारे को air condition space से बाहर निकलना बहुत जरूरी है. तो हमारे को यह देखना पड़ेगा, कि drain points हमारे को कहाँ पर मिल रहे हैं, उनकी locations क्या है, और उनकी capacity क्या है, यानि कि कितना पानी वहाँ से वो बाहर ले करके जा सकते हैं. तो यह drain की locations और उन drain की capacity यह हमारे को building survey के वक्त देखनी यहाँ पर जरूरी है. Control facilities, कोई compressed air का source available है, तो किस pressure को उपर है, electrical में control system में क्या क्या हैं, यह सारे हमारे को वहाँ पर देखनी होंगे. Foundation and support, जहाँ पर भी हम equipment लगाने जा रहे हैं, उस equipment के लिए जो foundation है, वो foundation proper capacity की है, जिससे कि वो इस load को bear कर सके. उधारण के तौर पर माल लीजिए, आप किसे building के terrace को पर अपना plant रखना चाते हैं, तो उसकी terrace के strength इतनी होनी चाहिए, कि वो plant के static load को और dynamic load को दौनों को सहन कर सके. तो जहाँ पर भी आप equipment लगाने जा रहे हैं, वहाँ पर foundation की strength है, वो strength आपको पहले से ensure करनी है, structural engineer से यह consult करके आपको decide करना है, कि जहाँ पर आप अपनी machine रखने जा रहे हैं, वो जगे उस machine के वजन को, और जब वो machine चलेगी, तो उसको vibration को सहने के योग्य है या नहीं है अगला जो point हमार को देखना है, वो है sound and vibration control requirement, जहाँ पर भी आप machine लगाएंगे, वहाँ machine की कुछ noise वहाँ पर होती है, sound भी होगी उसकी और vibration भी होगे, तो machine की location ऐसी होनी चाहिए, कि वहाँ पर जो भी sound और vibration जनरेट हो रहे हैं, उससे आसपास के किसी area के अंदर कोई तक् करने का नहीं सोचें, उससे दूर अपने equipment को ले करके जाए, accessibility for moving equipment to final location, यानि कि आप जहाँ पे भी equipment आपका लगाने जा रहे हैं, वहाँ पे finally equipment आपका किस तरीके से पहुँचेगा, जैसे मालीज आप building के basement के अंदर अपना center plant लगाना चाते हैं, तो आपको main road से उस building के basement त है, उस plant को ले जाने के लिए clear space available होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि उसको ले जाने के रिस्ते के अंदर जो सीडिया है, वो छोटी पड़ जाए आपके बाद में, plant को अंदर डालने के लिए plant room का जो door है, वो door आपके छोटा पड़ जाए, तो ये सारे provisions जो है, ये provisions आपको पहले से discuss करना है, कि क्या आपको बात के अंदर sizes चाहिएंगी, जिसके के अंदर आप अपने equipment को वहां पे रख सके, इसके लावा जो final point हमारे को देखना है, वो ये है कि local और national courts हमारे को क्या कहते हैं, ये local और national courts जो हैं, ये wiring के बारे में हो सकते हैं, drainage के बारे में हो सकते हैं, water supply के बारे में हो सकते हैं, refrigeration के बारे में हो सकते हैं, air handling apparatus, duct work, fire damper, या building ventilation के बारे में हो सकते हैं, तो जिस भी जगे के उपर आप air conditioning करने जा रहे हैं, वहां के local courts को study करना जरूरी है, कि वहां की जो local authorities हैं, वो हमारे को किस तरह से काम करने की वहां पे permission देती हैं, और national courts हैं, उन national courts को भी हमारे को वहां पे follow करना होता है, कई सारी जगे ऐसी होती हैं, जैसे कोई seven star hotels हैं, या कोई MNC के offices वगर हैं, वहां पे हमारे को international courts को भी follow करना होता है, तो अगर ऐसी कोई application आए, तो वहां पे हमारे को local और national के अलावा, जो international courts हैं, उन international courts की जानकारी होना भी ज देखने पड़ेगी यदि हम यह देखने के अंदर कोई भी चूप करते हैं तो बाद में हम जो मशीन लगाने वहाँ पे जा रहे हैं उस मशीन को लगाने के अंदर कई तरह की समस्यों का सामना करना पड़ सकता है तो इन दौनों पॉइंट्स की बिल्डिंग सर्वे की लोड इंपोर्टेंट है धन्यावाद